इधर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Infinite Series का कंप्लीट playlist मिल जाएगा। Welcome to video number 14, जहां पे हम स्टार्ट करेंगे D'Alembert's Ratio Test. ये बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है। ओके, बेसिकली यहाँ भी हम देखेंगे कि अपना जो सीरीज है वो अपना कन्वर्जेंट है कि डाइवर्जेंट है। वीडियो नंबर 11 से लेकर 13 तक का जो तीन वीडियो थे, 11 से लेकर 13 तक का, वहाँ पे हमने Comparison Test देखा हुआ था। अब हम वीडियो नंबर 14 से लेकर 16 तक का जो है D'Alembert's Ratio Test अपन यहाँ पे देखेंगे। तो पहले यहाँ पे अपन देखेंगे ये होता क्या है, उसके बाद इसी वीडियो में आपको एक प्रॉब्लम बताऊंगा। ओके, ठीक है, शुरू करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो जल्दी से उसको Subscribe कर लें, और वीडियो पसंद है तो प्लीज़ को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करके इस कंप्लीट playlist को, ओके, इस chapter that is Infinite Series complete playlist को अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। इस टाइप से, इस तरीके से आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। और ठीक है, शुरू करते हैं। D'Alembert's Ratio Test. If summation U N, summation U N is a positive term series, if summation U N is a positive term series, yes, अपना सीरीज कैसा होगा, पॉजिटिव टर्म्स वाले होंगे। ओके, एंड ये कंडीशन जो है उसको फुलफिल करना चाहिए, that is limit n tends to infinity U n plus one upon U n equals to L. तो हमें जो है ये तो हमको सीरीज दिया हुआ है, समेशन यू एन अपना क्या एक पॉजिटिव टर्म वाला सीरीज है। अब यहाँ पे हमें देखना है कि हमारे को क्वेश्चन में यू एन क्या दिया है। ओके, यू एन अपने क्या दिया है, यू एन क्या होता है, अपना एनथ टर्म होगा उस सीरीज का। यू एन अपना क्या होगा, एनथ टर्म होगा उस सीरीज का। ओके, तो ये अपना क्या है, उस एनथ टर्म में हम एक प्लस करेंगे। ओके, जहां जहां एन होगा वहां पे हम क्या करेंगे, एन प्लस वन कर लेंगे। अगर इसको सॉल्व करने पे मुझे एक वैल्यू मिलती है दैट इज एल। ओके, ये अपना क्या है, कोई एक वैल्यू है जिसको हम यहाँ पे एल से इसको डिनोट किए हैं। अब यहाँ पर देखो कुछ कंडीशंस हैं। Yes, then summation U n is convergent if, convergent होगा, ये अपना जो सीरीज है वो अपना क्या होगा, कन्वर्जेंट होगा जब एल की वैल्यू क्या होगी, वन से लेस होगी। ओके, यस, एंड दूसरा कंडीशन कौन सा है, summation U n is divergent if L की वैल्यू क्या होगी, वन से ग्रेटर होगी। फाइन, अगर एल से छोटी हुई तो अपना क्या हुआ, सीरीज कन्वर्जेंट, एल से बड़ी हुई तो हमारा सीरीज क्या होगा, ये डाइवर्जेंट हो जाएगा। बट अगर लेट सपोज आपका एल के वैल्यू अगर वन आ गया तो, ओके, एल की वैल्यू अगर लेट सपोज आपकी अगर वन आती है तो उस केस में अपना जो डी एलम्बर्ट टेस्ट रेशियो है, okay, D'Alembert ratio test जो है वो अपना फेल हो जाएगा। ओके, उस केस में अपना ये जो सीरीज, ये जो टेस्ट है वो अपना फेल हो जाएगा। तो उस केस में हम क्या करेंगे, जो हमने प्रीवियस वीडियोस that is 11 से लेकर 13 तक का हमने जो वीडियो में देखा दैट इज Comparison Test, हम उस टेस्ट का हेल्प लेंगे। आई बात समझ में? मैं फिर से उसको रिपीट कर लेता हूँ। If summation U n is a positive term series, summation U n अपना क्या है, पॉजिटिव टर्म वाला एक सीरीज है, and this कंडीशन, आपको एक सिचुएशन दे दिया, that is limit n tends to infinity U n plus one upon U n is equals to L. L कुछ भी हो सकता है। यस, अब यहाँ पे summation U n is convergent if L is less than one, summation U n is divergent if L is greater than one. Okay, L से ओके वन से कम हुआ एल की वैल्यू तो अपना कन्वर्जेंट होगा, एल से ग्रेटर हुआ तो अपना जो सीरीज है अपना क्या होगा वो डाइवर्जेंट हो जाएगा। बट अगर एल की वैल्यू अगर वन होती है तो इस केस के लिए हमारा डी एलेम्बर्ट रेशियो टेस्ट जो है कुछ नहीं कह सकता है, तो उस केस में हमारा जो टेस्ट होगा वो फेल हो जाएगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कंपैरिजन टेस्ट का अपन वहाँ पे हेल्प लेंगे। ओके, ठीक है, अब यहाँ पे देख लेते हैं कि हम यहाँ पे कौन से कौन से क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो यहाँ पे इस वीडियो नंबर फोर्टीन में ये वाला क्वेश्चन रहेगा, मतलब इस वीडियो में आपको ये वाला क्वेश्चन मिल जाएगा। अगले वाले वीडियो में हम इस क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। ये काफ़ी, ये दोनों क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, इसलिए इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि ये दोनों ऐसे केसेस जहाँ पे आपका टेस्ट फेल होने वाला है। ओके, ये दोनों केस में आपको टेस्ट फेल मिलेगा, तो आपको मैं बताऊंगा वहाँ पे कि कंपैरिजन टेस्ट को यहाँ पे और यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है। और ये क्या होगा, या इस ये आपको जो सीरीज दिया है इसमें या तो अपने को समेशन यू एन जो है, मतलब जो सीरीज है, या तो अपने Convergence मिलेगा या फिर डाइवर्जेंट मिलेगा। बट ये दोनों केस में आपको, यस, इन दोनों केसेस में आपको टेस्ट फेल मिलेगा, तो वहाँ पे हम उसको भी यूज़ करेंगे, दैट इज कंपैरिजन टेस्ट को। ओके, ठीक है, तो शुरू करते हैं इस क्वेश्चन के साथ। तो क्वेश्चन बोलता है test the convergence of the series. आपको एक सीरीज यहाँ पे दे दिया है। ओके, तो ये जो है ना, ये आपको लिखा है that is one square upon factorial one, इसको ना वन भी लिख सकते हो। ओके, तो क्वेश्चन जो है ना आपको हो सकता है one plus two square upon factorial two plus three square upon factorial three plus four square upon factorial four plus dot dot dot, या तो आपको इस वाले फॉर्म में देगा, फिर वन प्लस इस वाले फॉर्म में देगा। फाइन, दोनों केस में आपको समझ में आ जाएगा कि ये अपना क्या है, one square upon factorial one है। तो यहाँ पे यू एन जो होगा, इसका अगर एनथ टर्म देखेंगे तो कैसा होगा अपना ये, यस आपको दिख रहा है यहाँ पे one square two square three square, तो एनथ टर्म अपना क्या होगा, एन स्क्वायर अपॉन में यहाँ पे अपना क्या बन जाएगा, yes one factorial two factorial three factorial, तो ये अपना क्या होगा एन फैक्टोरियल हो जाएगा। तो अगर अपने को यू एन मिल चुका तो मुझे यू एन प्लस वन मिल जाएगा। कैसे, in place of n we need to put n plus one, सिर्फ इतना ही काम करना है। तो ये अपना होगा एन प्लस वन का होल स्क्वायर अपॉन में क्या होगा यहाँ पे n plus one factorial. Okay, या फिर इसको बोल सकते हो factorial n plus one. Okay, अब हम क्या करेंगे, डिवाइड कर लेंगे किसको किसके साथ, U n plus one upon U n. तो यू एन प्लस के यू एन प्लस वन जो कि है अपना है एन प्लस वन का whole square upon factorial n plus one, उसको अपन यहाँ लिख दिए। और यहाँ पर अपन क्या ले क्या लिखा है यहाँ पे यू एन लिखा है, तो यू एन अपने क्या n square upon factorial n लिखा हुआ है, लेकिन ये अपना क्या नीचे में है, तो ये वाला पार्ट ऊपर में आएगा, ये वाला पार्ट अपना कहाँ नीचे आ जाएगा। ओके, यस, अब यहाँ पे एन प्लस वन को होल स्क्वायर को अपन एज इट इज यहाँ रख दिए। एन प्लस वन फैक्टोरियल का हम लिख सकते हैं n plus one into factorial n. Okay, ये अपना क्या है n factorial, that is factorial n upon n square n square, ठीक है। तो ये वाला पार्ट आपस में कैंसिल हो गया, और ये जो है ये भी इससे कैंसिल हो चुका है। तो हमारे पास होता फाइनली क्या बचा, yes that is n plus one upon में एन स्क्वायर। ओके, तो हमारे पास u n plus one upon u n की वैल्यू क्या बनी, that is n plus one upon n square. तो अब हम क्या करेंगे, इसका लिमिट लेंगे, that is limit n tends to infinity. Therefore n limit n tends to infinity u n plus 1 upon u n is equals to limit n tends to infinity. यहाँ पर जो निकला that is n plus 1 upon n square. इसको फर्दर अगर आप, आ, सॉल्व करोगे तो क्या होगा, n upon n square that is 1 upon n plus 1 upon n square that is 1 upon n square. इसको अपन यहाँ पे लेंगे, है ना, ये अपना क्या है u n plus 1 upon u n है, इसको अपन यहाँ पे रखें। अब n की वैल्यू जो इन्फिनिटी है उसको यहाँ पे रखो, लिमिट को यहाँ पुट कर लो, दैट इज एन की जगह अपन क्या रखेंगे, इन्फिनिटी रखेंगे, तो 1 upon infinity is going to be 0, 1 upon infinity का square again it is going to be 0। तो लिमिट की वैल्यू मुझे यहाँ पे क्या मिली, that is 0 which is less than 1। अब सिंस ये लेस देन 1 है तो हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा हुआ था, देख लेते एक बार। Yes, D'Alembert ratio test में क्या होता है, अगर सीरीज कन्वर्जेंट है कब होगा, जब एल की वैल्यू लेस देन 1 होगी, और सीरीज अपना डाइवर्जेंट होगा कब, जब एल की वैल्यू ग्रेटर देन 1 होगी। 1 से छोटी है तो कन्वर्जेंट, 1 से बड़ी है तो डाइवर्जेंट, इतना बस आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे आपको जो लिमिट की वैल्यू है, लिमिट पुट करने पे आपको कितना मिला, 0 मिला, which is less than 1। अब लेस देन 1 का मतलब क्या होता है, by D'Alembert ratio test the series is convergent. Okay, मान लो अगर अपनी ये वैल्यू 1 से ग्रेटर होती तो उस केस में क्या बोलते हैं, 1 से ग्रेटर होता तो by D'Alembert ratio test the series is divergent. तो कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट डिपेंड करता है कि इस लिमिट की वैल्यू क्या आती है। अगर 1 से लेस आती है तो अपना ये सीरीज अपना कन्वर्जेंट हो जाएगा, अगर 1 से ग्रेटर आती है तो सीरीज अपना हो जाएगा दैट इज डाइवर्जेंट। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, यस इंपॉर्टेंट ये है कि आप यू एन कैसे डिसाइड करते हो। ओके, जो कि निकालना बहुत ही ईजी है। आपको देखना क्या है, बस एनथ टर्म को यहाँ पे आपको कंसीडर करना है। ओके, एनथ टर्म में कुछ नहीं है, n square upon n factorial आपको दिख रहा है यहाँ पे रेशियो में। ओके, ठीक है, तो यहाँ पे अगर यू एन मिल चुका तो हम इसलिए निकाल सकते हैं यू एन प्लस वन। करना क्या होगा, जहाँ जहाँ आपको एन दिख रहा है वहाँ पे हम क्या लेंगे, एन प्लस वन ले लेंगे। तो ये अपना ये क्या एन स्क्वायर है तो ये अपना क्या होगा, एन प्लस वन का होल स्क्वायर। यहाँ पे लिखा है एन फैक्टोरियल तो अपना क्या होगा, एन प्लस वन फैक्टोरियल हो जाएगा। अब इसको डिवाइड कर लीजिए, डिवाइड करने पे यस इसको डिवाइड कर लेंगे तो ये वाला पार्ट को अपन पहले लिख लिया that is u n plus one. अब ये अपना क्या है, यू एन अपना नीचे में है, तो सिंस अपने ये नीचे में है तो जो नीचे में वो ऊपर में आएगा और जो ऊपर में था वो नीचे आ जाएगा, बिकॉज ये क्या है डिवाइड में है। ओके, तो इसको फिर अपन फर्दर सॉल्व करेंगे। N plus one whole square को तो अपन कुछ नहीं कर सकते हैं, that is n plus one whole square में रहेगा, लेकिन एन प्लस वन फैक्टोरियल का हम क्या ले सकते हैं, n plus one into factorial n. Okay, n plus one factorial को हम क्या ले सकते हैं, n plus one into factorial n. अब यहाँ पे फैक्टोरियल एन है और नीचे क्या एन स्क्वायर, तो एन ये अपना दोनों आपस में कैंसिल, एक को जो है एन प्लस वन को ऊपर नीचे वाले से कैंसिल कर लिए।
न्यूमरेटर में हमारे पास क्या बचा, एन प्लस वन, और नीचे अपने पास क्या बचा, दैट इज एन स्क्वायर। तो बस सेपरेट कर लो, एन अपॉन में n square plus one upon n square, तो n upon n square will become one upon n, one upon n square is as it is. अब क्या करेंगे अपन, लिमिट ले लेंगे, है ना, इसी का अपन लिमिट लेंगे एन टेंड्स टू इन्फिनिटी। तो limit n tends to infinity u n plus one upon u n equals to limit n tends to infinity, ये जो निकला ना उसको अपन यहाँ रख लेंगे। अब एन की वैल्यू जब अपन जब लिमिट रखेंगे तो ये अपना क्या infinite, one upon infinite is zero, one upon infinite का स्क्वायर अगेन इन्फाइनाइट होगा, तो one upon infinite is again zero, तो zero plus zero will give me zero. अब सिंस ये अपना क्या है लेस देन वन है, तो हम क्या बोलेंगे इसको, यस, लेस देन वन होने के कारण क्या होगा, डी'एलेम्बर्ट जो रेशियो टेस्ट कहता है वो अपना क्या कहता है, that is the series is convergent. Okay, thank you so much for watching this video, thank you, thank you so much.